तो गाइज इस वीडियो में हम लोग एक router कॉन्फ़िगरेशन सीखेंगे, बेसिक से लेके एडवांस। router में क्या-क्या सेटिंग्स होती है और कौन-कौन सी सेटिंग हम लोगों को कॉन्फ़िगर करना चाहिए। बिल्कुल beginner है, आपने कभी ऐसा router कॉन्फ़िगर नहीं किया तो सबसे अच्छा router है बजट में, आपके घर पे, आपके ऑफिस में, हर जगह पे लगा होगा। जो लोग ऑफिस में काम करते हैं और ऐसे router उनकी कंपनीज में लगे हुए हैं तो इस router को अब आप खुद मैनेज कर सकते हो। और बेसिकली ये काफ़ी आसान है इनको मैनेज करना, काफ़ी इजी है इसको मैनेज करना। इनके सारे पोर्ट्स को समझेंगे, एंटीना क्यों दिया हुआ है इसको समझेंगे, बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस गाइड है। ऐसे router चाहे एयरटेल हो, टीपी लिंक हो, डी लिंक हो, किसी भी कंपनी का हो, सारी कॉन्फ़िगरेशन लगभग में सेम होती है। और आप एक बार अगर इस वीडियो को देखकर समझ जाते हो कि एग्जैक्टली router कॉन्फ़िगर कैसे किया जाता है, तो कोई भी कंपनी का router हो कॉन्फ़िगर कर लोगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस डिवाइस के इस पार्ट को समझते हुए कि ये हमारा ट्रांसीवर रिसीवर होता है, जिसके थ्रू आप सिग्नल जो वाईफाई के होते हैं सेंड और रिसीव करते हो। इधर आपका वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा है इस router मॉडम का। और यहाँ पे आप देखेंगे कुछ लाइट इंडिकेशन के लिए दिया हुआ है, टीपी लिंक की डिवाइस है। यहाँ पे वाईफाई, पावर एंड जो भी हमारे ईथरनेट पोर्ट हैं, है ना, सभी पोर्ट की एलईडी लिंक या एलईडी कनेक्शन दिया हुआ है, जिसके थ्रू ब्लिंक होगा, आप पता कर लोगे कि हमारा पोर्ट एक्टिवेट है या नहीं, काम कर रहा है कि नहीं है। मान लिया वाईफाई नहीं काम कर रहा है तो वाईफाई यहाँ पे आपको डिसेबल दिखाएगा, यहाँ पे वाईफाई का आइकन दिखा रहा है, राइट। तो ये पूरा का पूरा बेसिक कुछ router का यही डिटेल होता है। बैक साइड में बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है। ओके, तो बैक साइड में आपको इस router का यूजर नेम, इसका पासवर्ड और इसका डिफॉल्ट आईपी एड्रेस और कैसे एक्सेस करना है वो दिया होगा। तो बेसिकली टीपी लिंक की डिवाइस या अनदर जितनी भी डिवाइसेस हैं उनके डिफॉल्ट आईपी से एक्सेस कर सकते हो। और मैक्सिमम जो राउटर्स होते हैं उनकी जो आईपी होती है one ninety two, one sixty eight, one dot one या टू डॉट वन या हंड्रेड डॉट वन ऐसे करके होता है। इस router की आईपी वन डॉट वन है लास्ट में, यानी कि स्टार्ट होता है one ninety two, one sixty eight, one dot one इसकी आईपी है। और इसको मैं इसके गेटवे से और साथ में मैं इसके यूआरएल से भी एक्सेस कर सकता हूँ। जैसे अगर मुझे टीपी लिंक यहाँ पे देखो, टीपी लिंक का एक बेस्ट फीचर लगता है कि इसको आप यूआरएल से एक्सेस कर सकते हो, like H T T P colon slash slash T P link modem dot net करके आप इसके router को एक्सेस कर सकते हो अपने ब्राउजर पर। अभी मैं step-by-step दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ पोर्ट पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले इस यहाँ पे आप देखेंगे पावर बटन के लिए दिया हुआ है, पावर बटन है, पावर पोर्ट है, ऊपर वाईफाई ऑन ऑफ करने के लिए, मैनेज करने के लिए नीचे रीसेट बटन दिया हुआ है। यहाँ पे चार ईथरनेट पोर्ट है जिसके थ्रू आप अपने डायरेक्ट कंप्यूटर, लैपटॉप, सर्वर या स्विचेज को कनेक्ट कर सकते हो और इंटरनेट चला सकते हो। यहाँ पे इंटरनेट लाइन कनेक्ट करने के लिए एक टेलीफोन लाइन और ADSL लाइन दिया हुआ है, जो कि मेन लाइन आपकी आएगी वो इसी में कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो भी आईएसपी की इंफॉर्मेशन होगी, जैसा भी आपने कनेक्शन लिया होगा उसके अकॉर्डिंग इस router को कॉन्फ़िगर करना होगा।
ये कुछ बेसिक सेटिंग है। सबसे पहले इस router को हमें रीसेट कर देना। मे बी आपके कंपनी में पुराना router लगा है या आपने कहीं से सेकेंड हैंड बाय किया, आपको खुद कॉन्फ़िगर करना है तो क्या करोगे? सबसे पहले इसकी सारी सेटिंग, सारे पासवर्ड को रिमूव कर दो। उसके लिए क्या करना होगा, जस्ट डिवाइस को ऑन करना होगा। जैसे ही आप पावर केबल लगाओगे और पावर ऑन ऑफ बटन को प्रेस कर दोगे, यहाँ पे आपको एक पावर बटन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये वाईफाई, बहुत सारी सेटिंग यहाँ पे ऑन हो जाएगा। जो भी आप यहाँ पे काम करोगे, जैसा भी आप इसको ऑर्डर करोगे या जो कॉन्फ़िगरेशन इनेबल करोगे, वो यहाँ पे वाईफाई, पोर्ट, जो भी डिटेल्स है वो सब यहाँ पे ऑन हो जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, Internet कनेक्शन के लिए भी यहाँ पे दिया हुआ है कि Internet चल रहा है कि नहीं। अगर यहाँ पे रेड कलर है तो मतलब वो काम नहीं कर रहा है, या फिर ये अगर ऑफ है तो वो काम नहीं कर रहा है, इस तरीके से होता है। तो चलो ठीक है, सारी चीज़ें ओके हो गई। रीसेट करना है तो यहाँ पे जो रीसेट बटन है इसको कम से कम आप 10 सेकेंड या 20 सेकेंड दबा के रखो, जब तक इधर की सारी लाइट्स ऑफ ना हो जाए। पावर को छोड़कर देखो सारी लाइट्स ऑफ हो गई, वाईफाई और अदर इसको छोड़ दो। आई थिंक 10 सेकेंड के अंदर आपकी पूरी डिवाइस रीसेट हो जाएगा। अगर आपका बटन नहीं दिया होगा तो अंदर छोटा सा पॉइंटर होगा, तो आप नुकीली कोई चीज़ से उसको हल्के हाथों से प्रेस करके 10 सेकेंड 15 सेकेंड रखेंगे, आपका ये डिवाइस रीसेट हो जाएगा। अब रीसेट हो जाने के बाद आप यहाँ पे लैन पोर्ट 1 2 3 4 चार पोर्ट दिया है, लाइन वाले पोर्ट पर नहीं, इन चार पोर्ट में से किसी भी एक पोर्ट से आप अपने लैपटॉप को या अपने डेस्कटॉप को कनेक्ट कर दोगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मैं देखूं कि ये हमारा लैपटॉप से कनेक्टेड केबल है और मैं इसको यहाँ पे लैन पोर्ट 1 से कनेक्ट कर देता हूँ। जस्ट डन, कॉन्फ़िगर हो। इतना कॉन्फ़िगरेशन हो जाने के बाद अब इसके सॉफ्टवेयर कॉन्फ़िगरेशन पे आ जाते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या सेटिंग्स हमें देखने को मिलता है। आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। सबसे पहले आप यहाँ पे ब्राउजर ओपन करेंगे। ब्राउजर ओपन करने के बाद आप देखो यहाँ पे आप T P link modem dot net या तो सर्च कर लो, T P link modem dot net से आपका यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा, या तो इसकी I P one ninety two one sixty eight one dot one पे देख लेंगे। बट ये एक्सेस कैसे हो गया हमारे router के थ्रू, हमारे पीसी को आईपी कैसे मिली? तो इस router पर ऑटोमेटिक डीएचसीपी चलता है और जैसे ही लैन केबल आप कनेक्ट करते हो, अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम पर जो लैन पोर्ट है उस पर डीएचसीपी रिक्वेस्ट अप्लाई किया गया है तो आप यहाँ पे ऑटोमेटिक router से आईपी रिसीव कर लेंगे और आप अपने router के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। अगर आपने डीएचसीपी इनेबल नहीं किया है तो आपको मैनुअल आईपी देना पड़ेगा। आइए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे विंडो आर लिखना है और विंडो आर करने के बाद यहाँ पे आप टाइप करेंगे N C P A dot C P L. उसके बाद जस्ट ओके प्रेस कर देंगे, आपका नेटवर्क अडॉप्टर प्रॉपर्टी ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको ईथरनेट यानी कि जिस पोर्ट पे आपने कनेक्ट किया उसको सेलेक्ट करना है, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद फाइनली प्रॉपर्टीज में आ जाना है। ये जो सेटिंग है ये लगभग में नहीं करना पड़ेगा अगर आपने यहाँ पे मैनुअल आईपी वर्जन 4 में कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया होगा तो, क्योंकि इसका बाय डिफॉल्ट सेटिंग डीएचसीपी पे ही होता है।
तो आईपी वर्जन 4 जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, इसको आपको सेलेक्ट करना है, प्रॉपर्टी में आना है, ऑप्टेन ऑप्टेन कर देना है, ताकि इस router से जो डीएचसीपी आईपी मिल रही है या जो डीएचसीपी सर्विस इनेबल है उसके थ्रू हमारे पीसी को आईपी मिल जाए। तो आईपी मिल चुकी है और अगर आप मैनुअल आईपी देना चाहते हो तो ऑप्टेन करेंगे और यहाँ पे आईपी दे देंगे, सॉरी मैनुअल पे सेलेक्ट करके। बट एक चीज़ मैं दिखाऊं, इस router का जो आईपी एड्रेस है वो 192.168.1.1 है, क्योंकि यहाँ पे डिफॉल्ट गेटवे जो होता है वो हमारा router का ही आईपी होता है। तो 1.1 है, यानी कि हमें कंफर्म हो गया 1.1 और यहाँ पे मैंने इसी आईपी से एक्सेस भी किया है। और हमारे कंप्यूटर का जो आईपी है वो 1.100 है, राइट। तो 1.100 की आईपी और 1.1 की आईपी दोनों कंफर्म हो गया कि ये हमारे router और हमारे पीसी का आईपी एड्रेस है। जस्ट इसको क्लोज कर देंगे। अब मैं यहाँ से या तो इस यूआरएल से या तो आईपी से एक्सेस कर सकता हूँ। तो आईपी से मैं एक्सेस करता हूँ और यहाँ पे यूजर नेम ऐड करते हैं एडमिन, और इसका पासवर्ड हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं एडमिन और एंटर कर देते हैं। router लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको सेटिंग मिलेगा ADSL2 मॉडम का जो क्विक सेटिंग विजर्ड है। क्विक सेटिंग विजर्ड में वो सारी एसेंशियल सेटिंग आपको step-by-step पूछता रहेगा जो आप Internet चलाने के लिए अपने router को कॉन्फ़िगर करने के लिए करना चाहिए, और वो सारी सेटिंग्स को हाइड करके रखेगा जो एडिशनली आप कर सकते हो अगर ज़रूरत पड़ती है तो। तो इस router में फायरवॉल भी है, वीपीएन भी है, बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी सेटिंग्स है, सिक्योरिटी पर्पज से भी है, मैक एड्रेस है, वाईफाई है, सारी चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब मैं मान लिया कि यहाँ पे क्विक सेटिंग विजर्ड फॉलो करता हूँ, या तो मैं पूरा सेटिंग एक साथ इसका ओपन कर लूँ। पूरा सेटिंग एक साथ ओपन करने के लिए हमें इस router को यहाँ पे मतलब इस सेटिंग से एग्जिट करना पड़ेगा। बट मैं चाहता हूँ थोड़ी सी सेटिंग क्विक सेटिंग विजर्ड का भी देख लेते हैं हम लोग। जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे और ये हर router पे आपको नहीं मिलेगा, ये सिर्फ टीपी लिंक पे आई थिंक मिलता है। अगर अदर पे भी मिलता है तो ठीक है, अच्छी बात है। जस्ट यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे टाइम जोन आपको सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। टाइम जोन आपका जो भी है उसको सेलेक्ट कर लेंगे और फाइनली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है वीपीआई नंबर बताओ, वीसीआई नंबर बताओ, UPI sorry user ID password बताओ। ये जो आईडी डिटेल, ये जो नंबर्स हैं, ये जो आईडीज इंफॉर्मेशन है, ये आपको आईएसपी से लेना पड़ेगा जिससे आप Internet कनेक्शन चला रहे हो। अगर आप Internet कनेक्शन नहीं चला रहे हो और लोकल एरिया में सिर्फ वाईफाई कनेक्टिविटी के लिए इसको इस्तेमाल करना चाहते हो तो then definitely you can use, there is no problem, क्योंकि आपको यहाँ पे बस डायनेमिक आईपी ले लेना है, जस्ट ओके। और इधर आप इग्नोर भी कर सकते हो, बट इग्नोर यहाँ से नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट करोगे आप, उसके बाद यहाँ पे एक्टिवेट डीएक्टिवेट पूछ रहा है, एक्सेस पॉइंट इनेबल करना है और इसका जो वाईफाई मीन्स वाईफाई इनेबल करना है, तो वाईफाई का नेम ये है और इसका पासवर्ड यहाँ पे I think 31901109 ये दिया हुआ है। आप इसको हटा सकते हो, इसको बिल्कुल ओपन कर दो, है ना।
आई थिंक इसमें ओपन नहीं दिया हुआ है ना, तो ये सारी चीज़ें। चलो ठीक है, इसको इस सेटिंग को भी ऐसे ही रहने देते हैं, आगे हम लोग सीखेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्विक सेटिंग कंप्लीट यहाँ पे सेव कर देना है, लेकिन मुझे ये करना ही नहीं था, इतनी सेटिंग नहीं, मैं पूरी सेटिंग ओपन करना चाहता हूँ। एग्जिट बटन पे क्लिक करूंगा, ओके कर दूंगा। अब ये कंप्लीट सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं यहाँ से एक एक पॉइंट को जो कि आपको समझना है। सबसे पहला पॉइंट स्टार्ट होता है स्टेटस से। अब देखो हेल्प में है, हेल्प में आई थिंक सारे router पे अगर अवेलेबल हो जाए ऐसी सेटिंग तो बेटर है, या ऐसी गाइडलाइन। यहाँ पे आपको हमसे कुछ पूछना ही नहीं, हमारी वीडियो भी नहीं देख सकते हो, अपने router पे आप चाहो तो ये चीज़ समझ सकते हो, बट पता होगा कि किस चीज़ से क्या होता है तब। इस सेटिंग में access management, maintenance, status and advance setup, interface setup, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड अलग अलग टास्क दिया हुआ है। इस पे क्लिक करेंगे तो क्या-क्या चीज़ें इसमें कर सकते हैं, किस चीज़ का क्या मतलब है, ये दिया हुआ है। जैसे VPI का मतलब है वर्चुअल पाथ आइडेंटिफायर, VCI का मतलब है वर्चुअल चैनल आइडेंटिफायर, एंड उसके बाद ATM दिया हुआ है, QoS quality of service improve करने के लिए, पीक कॉल रेट है, है ना, मैक्सिमम बर्स्ट रेट है, और यहाँ पे सस्टेन्ड सेल रेट है। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है कि कैसे क्या चीज़ कॉन्फ़िगर करना है। वैसे यहाँ पे PoE क्या है, नेट क्या है, सब दिया हुआ है। PoE भी एक ऐसा एंड पॉइंट एंड अपनी नेटवर्क डिवाइस और अपने ISP के साथ कनेक्शन इस्टेब्लिश करने के लिए एक प्रायर Internet कनेक्शन है जो ब्रॉडबैंड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सब पता होगा तो ऑब्वियसली आप इस router को बहुत अच्छे से कॉन्फ़िगर कर सकते हो और यहाँ से क्विक गाइड फॉलो कर सकते हो। बट मैं इसको हटाता हूँ, एक एक चीज़ मैं खुद आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले स्टेटस में आ जाएंगे और यहाँ पे डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन है। डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन में सबसे ऊपर फर्मवेयर की आईपी आपको मिल जाएगा। फर्मवेयर की आईपी के साथ मैक एड्रेस यहाँ पे है और मैक एड्रेस इस डिवाइस का है और यहाँ पे हमारा जो router है उसका आईपी एड्रेस 1.1 है, इसका सबनेट मास्क है और यहाँ पे मैंने क्या बताया, DHCP इनेबल होता है। साथ में यहाँ पे कोई भी क्लाइंट यहाँ से कनेक्टेड नहीं है अभी, कोई भी VPI VCI detail entry नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हो VP PVC है, PVC means permanent virtual circuit, virtual path identifier, virtual channel identifier, IP address, subnet gateway, DNS server, encapsulation and bridge है। और यहाँ पे स्टेटस डाउन है। ब्रिज मीन्स यहाँ पे आपका जो इनकैप्सुलेशन है वो Internet हैंडलिंग के लिए, ब्रॉडबैंड कनेक्शन के लिए अवेलेबल है। ओके, ब्रॉडकास्ट नेटवर्क के लिए भी अवेलेबल है। उसके बाद ADSL का फर्मवेयर वर्जन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, लाइन स्टेट आप यहाँ पे चेक कर सकते हो और भी पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे है। This is only for this is only for information, है ना, no need to configure these all things. This is only status information about your device, right. And then system log, system log में ADSL down था, उसके बाद SNMP भी यहाँ पे वर्क कर रहा है। SNMP exactly एक ऐसी प्रोटोकॉल है जिसके थ्रू आप नेटवर्क मॉनिटरिंग में लॉग को स्टोर करते हो और उसको मैनेज करते हो। SNMP एजेंट होता है, SNMP के तीन वर्जन होते हैं, वर्जन वन, वर्जन टू, वर्जन थ्री। पूरा SNMP का एक लैब मैंने बनाया हुआ है। SNMP इस पे Shesh Chauhan डालेंगे तो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। SNMP की ज़रूर वीडियो देखें।
अब यहाँ पे S N M P trap three है, इसमें क्या होता है कि लॉग कलेक्ट किया जाता है और ट्रैप जीरो टू सेवन होता है, और भी एक्सटेंडेड लेवल होते हैं बट जीरो टू सेवन में लॉग इन्फॉर्मेशन होती है। ये मैं इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि ये मैं अलग-अलग सारी चीज़ों को हाँ, जानता हूँ, करता हूँ। आई थिंक इसकी ज़रूरत मॉडम कॉन्फ़िगरेशन के लिए नहीं, बट नॉलेज है तो आप इन सब चीज़ों को समझ पाओगे कि एग्जैक्टली हमारे router पे चल क्या रहा है, राइट। तो मैं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से जब पढ़ाता हूँ अपने लाइव बैचेज में तो उसमें ये सारी चीज़ें दिखाते हैं, बताते हैं। अभी यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस router के कॉन्फ़िगरेशन का, तो सिस्टम लॉग हो गया और स्टैटिक्स आ गया। स्टैटिक्स में यहाँ पे इंटरफेस पर कितने फ्रेम आपके ट्रांसमिट हुए और कितने रिसीव हुए, कितना मल्टीकास्ट के लिए हुआ, टोटल बाइट एंड इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखा रहा है। कोलिजन बिल्कुल जीरो है और ट्रांस ट्रांसमिटेड जो इंफॉर्मेशन है वो जो फ्रेम है वो एरर बिल्कुल जीरो है, तो अच्छी बात है। और उसके बाद यहाँ पे एडीएसएल का डिटेल देख सकते हो, ट्रांसमिट कितना हुआ, रिसीव कितना हुआ और वाईफाई के लिए ट्रांसमिट कितना हुआ, रिसीव कितना हुआ, पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाती है। तो स्टेटस में बस इतना ही सेटिंग है, इसको हम लोग एंड करते हैं। मेंटेनेंस में आ जाते हैं। मेंटेनेंस में आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं, लाइक टोटल फाइव सेटिंग मिलता है। एडमिनिस्ट्रेटर सेटिंग में आप अपना यूजर नेम तो चेंज नहीं कर सकते, बट आप अपने router का पासवर्ड चेंज कर सकते हो, क्योंकि router का डिफॉल्ट पासवर्ड एडमिन होता है। तो इसको आप चेंज जरूर कर दो, क्योंकि कोई भी लॉगिन करके इसकी सारी सेटिंग देख लेगा। टाइम जोन आप अपना यहाँ से सेट कर सकते हो। टाइम जोन के साथ यहाँ पे आपका पीसी क्लॉक सेट देना है, या यहाँ पे टाइम जोन जो दिया हुआ है इसको चेंज करना चाहते हो, तो मैं चाहता हूँ एशिया कोलकाता जो भी हमारा वो है, and day light saving and साथ, साथ में यहाँ पे एनटीपी सर्वर दिया हुआ है। एनटीपी सर्वर एक ऐसा सर्वर है जो कि नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल बोला जाता है, और ये हमारे कंप्यूटर सिस्टम को हमारे सर्वर्स के क्लॉक, क्लॉक के साथ सिंक्रोनाइज कर देता है, और वर्ल्ड वाइड जो क्लॉक होती है उसके साथ ये प्रॉपर काम करता है। इसको चेक कर सकते हो आप, NTP free server URL for India, right. ऐसे आप सर्च करके एंटर करेंगे। और आई थिंक Internet तो अभी मेरा चल नहीं रहा है, ओके, Internet चल नहीं रहा है, बट ऐसे सर्च करेंगे आपको सबसे टॉप पे मिल जाएगा, जहां से आप इसको यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे वो एड्रेस डाल सकते हो, ऑटोमेटिक वहाँ से वो वैल्यू मैच करता रहेगा, राइट। ये सारी चीज़ें हैं। एंड देन ये कुछ बेसिक सेटिंग जैसे ही आपने यहाँ पे चेंज किया, इसको बाद में सेव कर लेना। फर्मवेयर अपग्रेड करना है तो इसकी फाइल डाउनलोड कर लें और फर्मवेयर को अपग्रेड कर सकते हैं। हर router में फर्मवेयर अपग्रेड आता है। मान लिया इस router के अंदर कोई वल्नरेबिलिटी, कोई बग्स वगैरह आ गया और टीपी लिंक कंपनी ने देखा कि ये router कॉम्प्रोमाइज हो रहा है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन रिपोर्ट कर रहा है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, तो ऑब्वियसली आप इसको भी मैनेज कर सकते हो। Let me show. सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्राउजर ओपन करना है, टीपी लिंक अपने router मॉडम का जो मॉडल नंबर है वो डालेंगे, फर्मवेयर डाउनलोड आसानी से टीपी लिंक की वेबसाइट पे मिल जाएगा। आप अनदर एक्स वाई जेड किसी भी कंपनी का router इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहां से भी सेम वो मिल जाएगा, ठीक है, अच्छी बात है, मिल जाएगा। जस्ट यहाँ से उस फाइल को अपलोड करना है, है ना। देखो न्यू फर्मवेयर और न्यू रोम लोकेशन, है ना, रोम फाइल लोकेशन। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपको क्या करना है, ROM file save and then just आपको यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना, अपग्रेड कर देना है। सिस्टम रीस्टार्ट आप करंट सेटिंग के साथ या डिफ़ॉल्ट रीसेट करना चाहते हो तो आप सॉफ्टवेयर मैनर से भी कर सकते हो। डायग्नोज मतलब ट्रबल सूट के लिए दिया हुआ है, तो ट्रबल सूट क्या है, ईथरनेट लैन पास है, एडीएसएल सिंक्रोनाइजेशन फेल है, तो यहाँ पे कुछ टेस्ट है जो कि आप चेक कर सकते हो। ओके, फाइनली यहाँ पे router थोड़ा थोड़ी देर काम नहीं किया था, तो आ जाते हैं एक्सेस मैनेजमेंट पे। एक्सेस मैनेजमेंट में आपका सबसे पहला पॉइंट एसीएल है, एक्सेस कंट्रोल लिस्ट होता है। यहाँ पे आप किस होस्ट को अलाउ करना है, किस होस्ट को डिनाई करना है, कौन सी प्रोटोकॉल एक्सेस हो पाए, कौन सी प्रोटोकॉल एक्सेस ना हो पाए, वो पूरी सेटिंग यहाँ पे आप अप्लाई करते हो। आप यहाँ पे देखो इंडेक्स नंबर दिया हुआ है, एप्लीकेशन कौन कौन से यहाँ पे अलाउ कर पा रहे हो, कौन सा नहीं, लैन और मैन या लैन वैन सभी के लिए, है ना, सब यहाँ पे दिया हुआ है। या किस आईपी से किस आईपी तक आप चाहते हो कि पर्टिकुलर लैन या पर्टिकुलर प्रोटोकॉल एक्सेस ना हो, ये सारी चीज़ें, उसको डीएक्टिवेट करना, एक्टिवेट करना है आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जीरो जीरो है और सब कुछ यहाँ पे एक्सेस है लैन के लिए, राइट, ये सारी चीज़ें तो ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद आ जाते हैं फिल्टर पे। फिल्टर में आई थिंक यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो MAC filter, IP filter, application based filter, right. तो मैं यहाँ पे आईपी मैक रहने देता हूँ और कोई भी हमें सोर्स आईपी, कोई भी उसका सबनेट मास्क, कोई पोर्ट नंबर है तो उसको यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, फिल्टर कर सकते हो। टीसीपी यूडीपी के साथ जो भी इंफॉर्मेशन है यहाँ पे इनेबल कर सकते हो और मैनेज कर सकते हो। आई थिंक ये भी सेटिंग आप इग्नोर कर सकते हो। एसएनएमपी भी सेटिंग इग्नोर कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट डीएक्टिवेटेड है। यूपीएनपी दिया हुआ है तो इसको भी आप एज इट इज़ रहने दो। डीएनएस की इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, इसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपके आईएसपी का जो डीएनएस है वो यहाँ पे ऐड कर दो, कोई होस्ट नेम है और उसका पासवर्ड वगैरह है तो यहाँ पे आप दे सकते हो। सी डब्ल्यू एम पी दिया हुआ है तो वो भी आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। ये कुछ बेसिक एडवांस सेटिंग्स हैं जो कि आपको करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे जितनी भी सेटिंग है बस अभी मैं समझा रहा हूँ, ये यहाँ तक आप ना करें कोई भी चीज़ तो बेटर है। उसके बाद हमारा आ जाता है एडवांस सेटिंग जो कि फायरवॉल है, इनेबल है और एस पी आई डिसेबल है। अब देखो फायरवॉल एस पी आई अलग टॉपिक बना सकते हैं, अगर कमेंट सेक्शन में आप लोगों को पूछना है तो पूछ लो, मैं इस पर वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा। उसके बाद जस्ट मुझे यहाँ पे फायरवॉल राउटिंग भी करना है। राउटिंग करने के लिए कोई भी रूट ऐड कर सकते हो और यहाँ पे येस इनेबल करना है, डिसेबल करना है, किस पीसी से किस पीसी के लिए कौन से परमानेंट वर्चुअल सर्किट पर, ये पूरा डिटेल दिया हुआ है। साथ में नेट आप इनेबल कर सकते हो, नेट किस पीवीसी पर इनेबल करना है और क्वालिटी ऑफ सर्विस क्या आप ऐड करना चाहते हो, है ना, फिजिकल पोर्ट कौन सा ऑन है कौन सा ऑफ है, ये सब डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और आईपी वर्जन 4 पे आप काम करना चाहते हो, ये सारी इन्फॉर्मेशन है। वीलैन की इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे वीलैन ऐड कर सकते हो, एक्टिवेट कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। एडीएसएल की कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। यहाँ तक तो आपको कुछ नहीं करना है, ये बस सेटिंग समझना अपने पर्सनल पर्पस के लिए आप इसको यूज़ करोगे। अब आपका स्टार्ट होता है इंटरफेस कॉन्फ़िगरेशन।
इंटरफेस कॉन्फ़िगरेशन में सबसे पहला इंटरनेट सेटिंग। इंटरनेट सेटिंग में पीबीसी परमानेंट वर्चुअल सर्किट है और पीबीसी का आप डिटेल चेक कर सकते हो यहाँ पे क्या है। ये जो परमानेंट वर्चुअल सर्किट है, इंटरनेट कनेक्शन लाइन है जो आईएसपी और आपके router के बीच में हैंडल हो रहा है और यहाँ पे एक्टिव है, हाँ, वीपीआई नंबर मतलब कि virtual path identifier, channel identifier, encapsulation, max sorry MUX information and IP address कौन सा है और बाय डिफॉल्ट ये एलएलसी लॉजिकल लिंक कंट्रोल यही होता है, कमेंट सेक्शन में बताओ। तो इस पर ये काम कर रहा है, स्टेटस यहाँ पे एन है, तो बाय डिफॉल्ट आई थिंक ये बिल्कुल बेसिक के साथ है। उसके बाद यहाँ पे वीपीआई, वीसीआई है और यूबीआरएस, यहाँ पे यूबीआर, सीबीआर है ना, कांस्टेंट बिट रेट है, यूपीआर है, है ना, और यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, मैक्सिमम बर्स्ट रेट और ये सारी इन्फॉर्मेशन है। तो कोई नहीं, जस्ट आप इसको भी इग्नोर कर सकते हो क्योंकि ये आईएसपी से आपको पूछना पड़ेगा और जो भी आईएसपी, वीपीआई, वीसीआई नंबर और ये सब डिटेल शेयर करता है आपके एरिया के लिए, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना है। तो ये सारी सेटिंग्स आईएसपी के ही हेल्प से होने वाली है। आईपी वर्जन 4 इनेबल है और यहाँ पे ब्रिज प्रोटोकॉल काम कर रहा है और ब्रिज प्रोटोकॉल जो भी इनेबल करना है वो कर सकते हो। इसको आप डायनेमिक आईपी पर कर सकते हो, आईपी वर्जन 4, वर्जन 6 जो भी चेंज करना है कर सकते हो। उसके बाद सेटिंग को सेव कर देना। लोकल एरिया में क्या आप कॉन्फ़िगर किए हो, तो लोकल एरिया में हमारे router का आईपी 1.1 है, इसको चेंज करना चाहे यहाँ से कर सकते हो। और इस पर आर आईपी वर्जन 2 कॉन्फ़िगर है और यहाँ पे डायरेक्शन बोथ है, है ना, इन, इनसाइड आउटसाइड सभी के लिए है। आईजीएमपी, आईसीएमपी जो भी सारी डिटेल्स है, जो प्रायर नॉलेज है, जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है, वो सब यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, उसके बाद आप यहाँ पे अपने कॉन्फ़िगरेशन को मॉडिफाई करना स्टार्ट कर सकते हो। लाइक मैं चाहता हूँ कि हमारे डीएचसीपी सर्वर से जो आईपी मिले 1.100 से ना मिले, ये मिले आई थिंक करंट पूल जो कि हमारे router को, हमारे router से एक डीएचसीपी यानी कि हमारे पीसी को आईपी मिला हुआ है और 100 मिला हुआ है, 2 दिन और इतने घंटे के लिए, मतलब लीज पर है। लीज होता है कि पर्टिकुलर टाइम जिस पे हमारे router और हमारा मतलब कि जो डीएचसीपी सर्वर और जो हमारा क्लाइंट मशीन है या जो एंड डिवाइस है जो उस डीएचसीपी सर्विस को रिसीव कर रहा है, उन दोनों के बीच में ये सिंक्रोनाइजेशन कब तक चलने वाला है और कब वो फ्लश करेगा। उसके बाद यहाँ पे कितने पूल काउंट दिया हुआ है, तो 101, टोटल 101 आईपीज यहाँ पे 100 से लेकर काउंट करेगा। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे लीज टाइम ये 25,000 नहीं 2,59,200 सेकेंड दिया हुआ है, 2 दिन का टाइम होता है ये। बट आई थिंक अगर एक घंटे का करना है तो आप 3600 सेकेंड दे सकते हो, thirty three, thirty six hundred second, उतनी देर में आपका ये रिफ्रेश करेगा आपके आईपी को। उसके बाद कुछ आईपी है, मैनुअल डिटेल्स है, डीएनएस डिटेल्स है। डीएनएस मान लिया कि यहाँ पे आप सेलेक्ट करते हो और प्राइमरी डीएनएस और सेकेंडरी डीएनएस मान लिया एक गूगल का डाल दिया और एक अपने आईएसपी का डाल दिया, ताकि डीएनएस क्या करता है आपकी क्वेरी को जल्दी जल्दी सर्च करने में हेल्प करता है। तो इसके थ्रू आप जा सकते हो। Wireless configuration I think final and best setting है, जिसमें आप इसको एक्टिवेट रखेंगे, चैनल यहाँ से ऑटो पे डाल देंगे और यहाँ पे ट्रांसमिट पावर हाई पे रखेंगे और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सब कुछ ओके है। Eight zero two point B plus G plus N पर करना है, जो कि six hundred M B P S तक की स्पीड देता है, बेस्ट है, यही रखना है। अगर नहीं है तो आप इसको चेंज करिए और ये सब वैल्यूज़ मैच करिए, है ना। R T S and S C T S ये सब नहीं करना है, जस्ट आपको एक्टिवेट करना है। और सबसे पहले आप eight point eight zero two point one one B G N पर कर लीजिए और बाकी सारी चीज़ें एज it is छोड़ दो आप। चैनल ऑटो पे रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि ट्वेंटी मेगाहर्ट्ज़ पे कर दो तो ये थोड़ा स्लो हो जाएगा। और बाकी कुछ नहीं करना है। एस एस I D आपको यहाँ पे एक इनेबल करना है या डीएक्टिवेट करना है तो वो भी कर सकते हो। ब्रॉडकास्ट मीन्स ये एस एस I D लोगों को वाईफाई, मतलब एस एस I D मतलब होता है, मैं आपको दिखाऊं, जैसे इस router पे मैं मतलब अपने पीसी इस डिवाइस पर आया और मैं फाइनल अपना वाईफाई यहाँ से ऑन करता हूँ। वाईफाई ऑन करने के बाद यस, तो मेरा यहाँ पे एस एस I D क्या है वह यहाँ पे चेक कर पाऊंगा, है ना। एस एस I D जो भी होगा, I think यहाँ पे अभी डिस्प्ले नहीं है, ये ऑन ऑफ करके हम लोग देख लेते हैं। यस, I think इधर नहीं दिखा रहा है। तो simple TP link D link जो भी लिख कर आएगा वो आपका एस एस I D होता है। यहाँ पे एस एस I D आप क्या दे सकते हो ये मैं अभी बताता हूँ। तो अभी क्या है कि यहाँ पे S S I D broadcast मतलब कि एस एस I D हमारे मोबाइल पे दिखेगा, अगर नो कर देंगे तो ये नहीं दिखेगा। देखो दो चीज़ होती है, अगर 2.4 गिग पर आपका router काम कर रहा है तो पुरानी डिवाइसेस में वाईफाई चलेगा, अगर आपका 5 गिग पर काम कर रहा है तो पुरानी डिवाइसेस में वाईफाई नहीं दिखेगा ऑटोमेटिक, अगर ब्रॉडकास्ट करे हो या नहीं करे हो तब भी। तो हमें यहाँ पे ब्रॉडकास्ट करना है ताकि डी एस I P मतलब sorry S S I D WiFi name दिखना चाहिए। और यहाँ पे डब्ल्यू पी एस इनेबल है तो इसको डिसेबल रख सकते हो। डब्ल्यू पी एस डायरेक्ट कनेक्शन होता है आपके डिवाइस, एंड पॉइंट डिवाइस और router के बीच में, छोड़ देंगे। तो हमें क्या सेटिंग करना था, सबसे पहले तो एक्टिवेट और यहाँ पे eight zero two point B plus G plus N, बाकी सारी चीज़ें ओके हैं। एस एस I D आपको ब्रॉडकास्ट करना है, नहीं है तो ब्रॉडकास्ट कर दें। उसके बाद डब्ल्यू पी एस मोड में कोई चेंजेस नहीं करना है, डब्ल्यू पी एस मोड पे कोई पासवर्ड वगैरह अप्लाई करना है तो कर सकते हो। डब्ल्यू पी एस मोड एग्जैक्टली एक ऐसे बैक साइड में मोड दिया हुआ है, इसको प्रेस करके रखेंगे और अपने मोबाइल पे आप या किसी भी डिवाइस पे डायरेक्टली इस डिवाइस के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे इसका पिन वगैरह भी सेट करने का ऑप्शन दिया हुआ है। ऑथेंटिकेशन यहाँ पे एस एस I D का देखो क्या दिया हुआ है। एस एस I D जो हमारा मतलब कि वाईफाई जो नेम है वो ये दिया हुआ है। मैं यहाँ पे कर देता हूँ सीखो लाइव लोकल, राइट, सीखो live local L O C A L, right. और यहाँ पे डब्ल्यू पी ए टू सबसे बेस्ट सिक्योरिटी होता है, W P A two P S K भी बेस्ट है, इधर आप जा सकते हो और यहाँ पे अपना पासवर्ड दे सकते हो। मैंने पासवर्ड दे दिया one two three four five six seven eight nine zero और बस यहाँ पे सारी चीज़ें ओके हो गई। अब यहाँ पे इंक्रिप्शन वगैरह कुछ दिया हुआ है तो कुछ नहीं करना। और यहाँ पे मैक एड्रेस की सेटिंग दिया हुआ है, मैंने पहले इसको क्या कर देना है, सेव करना है। मैं सेव कर लेता हूँ। ओके, तो फाइनली यहाँ पे रीस्टार्ट हो गया था router, वो यूज़ करने से आई थिंक इधर उधर हो गया होगा। अब यहाँ पे वायरलेस में मैंने क्या सेटिंग बताया था कि आप अपना पासवर्ड वगैरह देकर जस्ट इसको सेव कर देंगे, सेव हो जाएगा। सेव हो जाने के बाद अब इसका मैक एड्रेस यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, राइट। तो एक बार मैं फिर से स्कैन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमें सीखो लाइव लोकल करके दिखाएगा, इस पर मुझे टैप करना है। ये पासवर्ड मांग रहा है। पासवर्ड मैं जैसे ही यहाँ पे one two three four five six seven eight nine zero I think दिया है, और जैसे ही मैंने कनेक्ट किया ये हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा सीखो लाइव लोकल से। जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा मैं यहाँ पर भी ब्राउज़र ओपन कर सकता हूँ, like let me show one nine two dot one six eight dot one dot one enter. तो one ninety two one sixty eight one dot one डाल के जैसे ही आप यहाँ पे वो करेंगे, यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड मांग लेगा, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। और इधर भी अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालकर आप अपना लॉगिन कर सकते हो, राइट। तो यहाँ से भी आप बाकी सारी तो इसका स्टेप यहाँ से समझते हैं कि मैक एड्रेस को कैसे फिल्टर करते हैं। मैक एड्रेस के लिए सिंपल, मान लिया कि यहाँ पे आठ मैक एड्रेस आप फिल्टर कर सकते हो। आपकी कंपनी में आपके घर पे चार लोग हैं, पांच लोग हैं या लिमिटेड यूज़र हैं जिनको आप चाहते हो कि जिनका मैक एड्रेस यहाँ पे ऐड होगा वही लोग यहाँ पे इंटरनेट या वाईफाई एक्सेस कर पाएंगे। बाकी या तो जिनका मैक एड्रेस यहाँ पे ऐड करके ब्लॉक कर देंगे वो एक्सेस नहीं कर पाएंगे। वाईफाई, यूज़र नेम, पासवर्ड सब जानते होंगे तो भी। क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना है, अलाउ करना है या डिनाई करना है। अलाउ कर देंगे तो मतलब वही एक्सेस कर पाएंगे, डिनाई कर देंगे तो मतलब वो एक्सेस ना नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे मान लिया कि मैक एड्रेस मैंने दे दिया ए ए या डबल ए करके फिर से A A, one time, one time more and one time. तो ये मैंने जस्ट अप्लाई करके जैसे ही मैंने सेव किया ये डिनाई हो जाएगा, ये एक्सेस नहीं कर पाएगा। और मान लिया ये आपके डिवाइस का मैक एड्रेस है तो इसको आप यहाँ से सेलेक्ट करके अलाउ कर देंगे और सेव कर देंगे, आपका ये सेव हो जाएगा। आई थिंक बाकी गेस्ट नेटवर्क भी इनेबल कर सकते हो। कभी-कभी कोई अगर आता है, आप गेस्ट नेटवर्क आप यहाँ पे इनेबल करना चाहते हो तो इनेबल कर दो। उस पर भी वाईफाई सिक्योरिटी या आप चाहते हो कि अलग वो, ताकि आपको अपने मेन वाईफाई का पासवर्ड और ये सब ना देना पड़े। गेस्ट का नेटवर्क इनेबल कर दो, जब मन में आए फिर जैसे ही चला जाए डिसेबल कर दो, तो आपको बार-बार अपना पासवर्ड बदलने और कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गेस्ट नेटवर्क इनेबल करेंगे, अलाउ गेस्ट नेटवर्क इनेबल करेंगे, गेस्ट लोकेशन इनेबल करेंगे, सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाएंगी। तो बस ये है, बाकी क्विक सेटिंग विजार्ड मैंने आपको दिखाया था। तो मेन चीज़ होता है कि इंटरनेट की ये सारी सेटिंग आपका आईएसपी बताएगा, आपको वहाँ से हेल्प लेना पड़ेगा। लैन सेटिंग आपको करना है कि आपको वाईफाई या डीएचसीपी इनेबल करना है कि नहीं करना है, तो डीएचसीपी यहाँ पे इनेबल है।
डीएचसीपी से कितनी आईपी जा रही, कितने पूल है, कौन सा पोर्ट एक्टिवेट रखना है, वो सब आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। तो इस तरीके से कुछ इन्फॉर्मेशन है। वायरलेस इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, देख सकते हो। वाईफाई वगैरह का नेम चेंज करना है तो वाईफाई नेम यहाँ से चेंज कर दो, यहाँ से पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो। ये बस सेटिंग है, आई थिंक बहुत आसान है, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड तुरंत बदल लो सबसे पहले सभी लोग आकर, ताकि आपका डिवाइस कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। ये डिवाइस मैं यूज़ नहीं करता हूँ, ये डिवाइस बेसिकली जो इसका मेन पर्पज़ है ये डेमो के लिए ही मंगाया था, आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए। हमारे पास अनदर राउटर्स हैं जिनके थ्रू मेरा इंटरनेट चलता है, सारी चीज़ें। तो बस आई थिंक अब मैं वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करता हूँ। ये वीडियो कैसी लगी और पूरा का पूरा इसमें मैंने एक्सप्लेन किया हर चीज़ कैसे क्या है। कुछ यहाँ पे वीपीएन की, फायरवॉल की, एसपीआई की और यहाँ पे नेट की, ये सब सेटिंग्स रह गई हैं, वीलैन की। तो अगर आप इस डिवाइस का नेक्स्ट वीडियो आ, का डिमांड करेंगे तो ऑब्वियसली मैं बना दूंगा कि इसके अंदर ये सारी चीज़ें कैसे मैनेज करते हैं। आपके घर पे कौन सा router है, आपकी कंपनी में कौन सा router है, अब ये तो मैं नहीं पूछ सकता, ये थोड़ी सी प्राइवेसी की चीज़ें हो जाएगी। बट आप कौन सा router पे काम करना जानते हो या कौन सा router इस्तेमाल करते हो, डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, है ना। कुछ नहीं मेंशन करना है, जस्ट मैं डी लिंक मैनेज करता हूँ, मैं एयरटेल मैनेज कर सकता हूँ, ये सारी चीज़ें। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं, लाइक करें वीडियो को एंड शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, good bye.